साथियों, अगर आपको ये जानना है कि क्या असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों को रुपए मिलते हैं या फिर नहीं मिलते हैं, तो हम आपको प्रूफ के तौर पर आज दिखाने वाले हैं। असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिकों को पच्चीस सौ पच्चीस सौ रुपए मिले थे और ये रुपए उन्हीं को दिए गए थे जिनका श्रमिक कार्ड बना हुआ था, यानी कि जो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिक है उन्हीं को दिए गए थे। अगर आप देखना चाहें कि ये सूची कब की है तो बिल्कुल लेटेस्ट है, तेईस एक दो हज़ार बाईस की है। ये सूची आप कैसे देख सकते हैं ये हम आपको आज इसी वीडियो में बताने वाले हैं। साथ ही इसी तरह से ई श्रम कार्ड से भी आपको आर्थिक सहायता मिलेगी, असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों को भी आर्थिक सहायता दी जाएगी। ई श्रम कार्ड या फिर UAN Card या फिर ई श्रमिक कार्ड जिसे कहा जाता है, ये पूरी तरह से डिजिटल है और असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों की एक डिजिटल आईडी और ई श्रम कार्ड से आर्थिक सहायता, सरकारी योजनाओं का फायदा मिलेगा। साथ ही दोस्तों, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करें ताकि सरकारी योजनाओं का फायदा आपको सबसे पहले मिले। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर सपोर्ट कीजिए, अपने साथियों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले आर्थिक सहायता ले सके। सबसे पहले हम आपको बता दें कि ई श्रम कार्ड कौन बना सकता है। हमें कमेंट कर पूछा जाता है कि स्टूडेंट बना सकते हैं या फिर नहीं बना सकते हैं, तो आपको बता दें कि स्टूडेंट अपना ई श्रम कार्ड नहीं बना सकते हैं। इसमें आंगनवाड़ी वर्कर, आशा वर्कर, स्वच्छ भारत श्रमिक, सफाई कर्मचारी, रिक्शा चालक, धोबी, दर्जी, माली, मोची, नाई, बुनकर, सब्जी या फिर फल फूल विक्रेता, चाय या फिर चाट ठेला लगाने वाले अपना ई श्रम कार्ड बना सकते हैं। साथ ही फुटपाथ व्यापारी, कूली, गैरेज कर्मकार, परिवहन कर्मकार, ऑटो चालक, डोल या फिर बाजा बजाने वाले, टेंट हाउस में काम करने वाले, खेतीहर कर्मकार, साथ ही चारावा या फिर दूध दूहने वाले, नाव चलाने वाला, साथ ही समाचार पत्र बांटने वाले, निर्माण कामगार यानी कि भवन निर्माण जो काम करते हैं वो बना सकते हैं, कोरी, जुलाहा, घरेलू कामगार, जनरेटर या फिर लाइट उठाने वाले, साथ ही फेरी वाले, मछुआरे, तांगा या फिर बैलगाड़ी चलाने वाले, अगरबत्ती यानी कि कुटीर उद्योगों में काम करने वाले अपना ई श्रम कार्ड बना सकते हैं। साथ ही गाड़ीवान, घरेलू उद्योग में लगे हुए मजदूर, भड़बूंचे, पशुपालन का काम करने वाले, मत्स्य पालन का काम करने वाले, मुर्गी बत्तख पालन काम करने वाले, दुकानों में काम करने वाले, नट नट नहीं रसोईया वाले और ठेला मजदूर, खड़ी पर काम करने वाले, सुतार, साथ ही रंगाई, कताई, धुलाई, दरी, कम्बल, जरी, जरदीजी, चिकन कार्य, मीट शॉप है, पोल्ट्री पर काम करने वाले, डेयरी पर काम करने वाले श्रमिक, कांच की चूड़ी एवं अन्य कांच उत्पादकों में स्वरोजगार करने वाले श्रमिक अपना ई श्रम कार्ड बना सकते हैं। और ई श्रम कार्ड है वो बिल्कुल फ्री बनते हैं, कोई भी असंगठित क्षेत्र में काम करने वाला अपना ई श्रम कार्ड बना सकते हैं। ई श्रम कार्ड बनाने वाले की उम्र 16 से उनसठ वर्ष के बीच में होनी चाहिए। साथ ही आयकर दाता नहीं होना चाहिए, ईपीएफओ या फिर ईएसआईसी या फिर एनपीएस में रजिस्टर्ड नहीं होना चाहिए। साथ ही आयकर दाता भी नहीं होना चाहिए, यानी कि इनकम टैक्स देने वाला नहीं होना चाहिए। अगर आप इनका इनकम टैक्स कटता है, अगर आप हर साल आईटीआर फाइल करते हैं और आपका इनकम टैक्स रिटर्न हो जाता है तो आप अपना ई श्रम कार्ड बना सकते हैं। ई श्रम कार्ड बनाते समय तीन डॉक्यूमेंट महत्वपूर्ण है, यानी कि आधार कार्ड होना चाहिए जिसका ई श्रम कार्ड बन रहा है, साथ ही एक्टिव मोबाइल नंबर भी होना चाहिए जिस पर मैसेज आएगा, साथ ही ई श्रम कार्ड बन रहा है उसका एक सेविंग बैंक अकाउंट भी होना चाहिए। और बैंक अकाउंट डिटेल आपकी इसलिए ली जा रही है ताकि जब भी गवर्नमेंट ई श्रम कार्ड बनाने वालों को आर्थिक सहायता दे, यानी कि ई श्रम कार्ड से जुड़े हुए हर असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों को आर्थिक सहायता दे, तब आपके इस ई श्रम कार्ड से जुड़े बैंक अकाउंट में पैसे पहुँच सके। साथियों, अगर आपने ई श्रम कार्ड बना लिया, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपके खाते में पैसे आए या फिर नहीं आए, आप घर बैठे अपने मोबाइल से कैसे चेक कर सकते हैं, तो वो हम आपको अभी बता देते हैं। अगर आपको ये देखना है कि आपके खाते में पैसे आए या फिर नहीं आए, तो आपके जो बैंक अकाउंट में आपके खाते में जुड़े हुए जो मोबाइल नंबर है उससे आपको एक मिस कॉल देना है। यहाँ पर सभी बैंकों के नाम है और सभी बैंकों के जितने भी टोल फ्री नंबर हैं वो सभी यहाँ पर दिए गए हैं। आपका खाता जिस बैंक में है उस बैंक के सामने यहाँ पर टोल फ्री नंबर दिए गए हैं, उस पर आपको मिस कॉल देना है और आपके पास मैसेज आ जाएगा। और इन नंबरों के माध्यम से आप घर बैठे चेक कर सकते हैं कि आपके खाते में कितने आपको आर्थिक सहायता मिली या फिर नहीं मिली। आप केवल एक मिस कॉल से पता कर सकते हैं। आप सभी की जानकारी के लिए बता दें, चाहे केंद्र सरकार हो या फिर राज्य सरकार हो, जब भी कोई योजना लेकर आती है तो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, गरीब वर्ग के लिए ही लेकर आती है और उनमें जो लाभ भी दिया जाता है वो उन्हीं को दिया जाता है जो असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं, जो गरीब वर्ग है, जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग है, उन्हीं को फायदा दिया जाता है। और यहाँ पर सभी बैंकों के टोल फ्री नंबर आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपके खाते में आर्थिक सहायता मिली या फिर नहीं मिली, या फिर आपने किसी योजना में फॉर्म भरा था तो उस योजना की राशि आपके खाते में पहुंची या फिर नहीं पहुंची। वहीं अगर आपका मनरेगा में मान लीजिए काम कर रहे हैं तो मनरेगा में भी आप चेक कर सकते हैं कि आपके खाते में मनरेगा के पैसे आए या फिर नहीं आए। कोई भी सरकारी योजना का फायदा आपके खाते में पहुंचा या फिर नहीं पहुंचा, यहाँ पर टोल फ्री नंबर सबके मिल जाएंगे। अब हम आपको बता दें कि श्रमिकों को कौन कौन सी योजनाओं में फायदा दिया जाता है। तो गंभीर बीमारी सहायता योजना है, यानी कि इसमें सहायता दी जाती है। साथ ही मेधावी छात्र पुरस्कार योजना का फायदा मिलता है। कौशल विकास तकनीकी उन्नयन एवं प्रमाणन योजना का लाभ मिलता है। पुत्री के विवाह पर अनुदान यानी कि राशि मिलती है, रुपए मिलते हैं। साथ ही सौर ऊर्जा सहायता योजना, कोई सौर ऊर्जा लगाता है तो उसमें भी सहायता दी जाती है। आवास में भी सहायता दी जाती है। साथ ही निर्माण कामगार है तो अंत्येष्टि सहायता योजना का लाभ मिलता है। साथ ही आठ नंबर है महात्मा गांधी पेंशन योजना का लाभ भी ई श्रम कार्ड या फिर असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिक कार्ड बनाने वालों को इन योजनाओं का फायदा मिलता है। इसी के साथ आगे हम बात करें तो नौ नंबर है संत रविदास शिक्षा सहायता योजना, यानी कि शिक्षा संबंधित छात्रवृत्ति मिलती है, चिकित्सा सुविधा भी मिलती है, शौचालय में सहायता योजना मिलती है, यानी कि शौचालय बनाते हैं उस टाइम आर्थिक सहायता दी जाती है। वहीं बारह नंबर है मातृत्व शिक्षा एवं बालिका मदद योजना, यानी कि जब भी श्रमिक के लड़का या फिर लड़की होते हैं तो उस टाइम भी आर्थिक सहायता दी जाती है। तेरह नंबर निर्माण कामगार की मृत्यु या फिर विकलांगता सहायता असक्षमता पेंशन योजना का भी फायदा मिलता है। साथ ही आपदा राहत योजना, यानी कि जब भी कोई राष्ट्रीय आपदा आती है, जिस तरह से कोरोना है या फिर अन्य कोई प्राकृतिक आपदा आती है, तो उस टाइम भी असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिकों को फायदा दिया जाता है। ई श्रम कार्ड और श्रमिक कार्ड में अंतर क्या है, यानी कि कुछ लोगों का पहले से ही श्रमिक कार्ड बना हुआ है, लेकिन अभी वो अगर ई श्रम कार्ड बनाना चाहते हैं तो उनका भी ई श्रम कार्ड बन जाएगा जिनका पहले श्रमिक कार्ड बना हुआ है। लेकिन अब फायदा है दोनों का बराबर मिलेगा। ई श्रम कार्ड है वो केंद्र सरकार का है, वही श्रमिक कार्ड है वो राज्य सरकार का है। राज्य सरकार अलग अलग योजना लाती है श्रमिकों के लिए और केंद्र सरकार सबके लिए योजना लेकर आती है। ई श्रम कार्ड बनने के बाद में आपको एक यूएन नंबर जारी किए जाते हैं। बारह अक्षरों का जिस तरह से आधार कार्ड में आधार नंबर है, इसी तरह से ई श्रम कार्ड में भी बारह अक्षरों का नंबर है। ई श्रम कार्ड पूरे देश में मान्य होगा, यानी कि आप चाहे कौन से भी राज्य में हो, आपका ई श्रम कार्ड मान्य होगा। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत दो लाख रुपए तक की बीमा कवर का लाभ मिलेगा। साथ ही आपदा या फिर महामारी की स्थिति में केंद्र और राज्य सरकार से मदद मिलने में आसानी होगी, यानी कि आपके जो डाटा है वो राज्य सरकार केंद्र सरकार लेगी और आपको आर्थिक सहायता दी जाएगी। साथ ही ई श्रम कार्ड बनाने वालों को ट्रेनिंग भी दी जाएगी और वो भी फ्री दी जाएगी। साथ ही हम श्रमिक कार्ड बनाते हैं, उसके बाद में हर चार साल या फिर पाँच साल बाद में रेन्यू करना पड़ता है, लेकिन ई श्रम कार्ड अगर आपका एक बार बन जाता है तो उसे रेन्यू करने की जरूरत नहीं होती है, वो परमानेंटली बन जाता है और लाइफ टाइम के लिए वैलिड होता है। साथ ही ई श्रम कार्ड बनाने वालों को रोजगार भी दिया जाएगा। तो साथियों, आप ये मत सोचिए कि हमें केवल ई श्रम कार्ड से आर्थिक सहायता ही चाहिए, यानी कि ई श्रम कार्ड से केवल आपको आर्थिक सहायता ही नहीं लेना है, बल्कि सरकार की बहुत सारी कल्याणकारी योजनाओं का फायदा भी लेना है। इसलिए अगर आपने ई श्रम कार्ड नहीं बनाया तो आज ही अपने नज़दीक किसी भी कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर बनवा सकते हैं, या फिर खुद अगर आप बनाना चाहते हैं तो W W dot e Shram dot G O V dot in पर जाकर बना सकते हैं। ई श्रम कार्ड से आपको आर्थिक सहायता तभी दी जाएगी जब आपकी राज्य सरकार या फिर केंद्र सरकार जब भी कोई आर्थिक सहायता देने की घोषणा करेगी। ई श्रम कार्ड से आपको सरकारी योजनाओं में फायदा तभी मिलेगा जब ई श्रम कार्ड बनकर कंप्लीट हो जाएंगे और अलग अलग योजनाओं में ई श्रम कार्ड को लागू किया जाएगा। एग्जाम्पल के रूप में हम बात करें तो प्रधानमंत्री श्रम योगी योजना में ई श्रम कार्ड को लागू कर दिया गया और ई श्रम कार्ड बनाने वाले तीन हजार रुपये प्रति माह पेंशन ले सकते हैं इस श्रम योगी मानधन पेंशन योजना में जुड़कर। साथियों, अब हम आपको दिखाने वाले हैं कोरोना में दी गई आर्थिक सहायता पच्चीस सौ पच्चीस सौ रुपए। जी हाँ साथियों, अगर आपको देखना है ये सूची तो ऑफिशियल लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आपको सबसे पहले शहरी या फिर ग्रामीण सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में आपके जिले का नाम सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में आपकी तहसील ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट कर लेना है और खोजे पर क्लिक कर देना है। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, जिस ग्राम पंचायत में जितने गांव होंगे उन सब का नाम आ जाएगा और आखिरी में मिलेगा आपको अधिक जानकारी, यानी कि गेट मोर अधिक जानकारी पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस गांव में कितने लोगों को आर्थिक सहायता दी गई ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये श्रमिक कार्ड बनाने वालों को कोविड नाइन्टीन में पच्चीस सौ पच्चीस सौ रुपये दिए गए थे और ये पच्चीस सौ रुपये दो किस्तों में, एक किस्त में हज़ार रुपये वहीं दूसरी किस्त में पंद्रह सौ रुपये दिए गए थे। और असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों को इसी तरह से आर्थिक सहायता दी जाती है और इसी तरह से ई श्रम कार्ड बनाने वालों को भी आर्थिक सहायता मिल सकती है। वहीं कुछ राज्य सरकारों ने आर्थिक सहायता देना स्टार्ट भी कर दिया गया है, यानी कि जैसे हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों को हर महीने पाँच सौ पाँच सौ रुपये दिए जाने की घोषणा कर दी गई है और ज़्यादातर असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों के खाते में रुपए पहुंच चुके हैं। तो साथियों, यह तथा उन सभी के लिए प्रूफ कि असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिकों को आर्थिक सहायता मिलती है या फिर नहीं मिलती है, इसलिए हमने आपको ये सूची दिखाई है। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद साथियों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपका दिन शुभ हो, जय हिंद, वंदे मातरम।